हे गाइस तो चलिए इस वीडियो में हम लोग Push Method क्रिएट करते हैं अपने Stack के लिए। तो चलिए इसे विजुलाइज करते हैं। यहाँ पे मेरे पास एक Stack है जिसके अंदर तीन नोड हैं। अब मुझे अपने इस Stack के अंदर एक और नोड को ऐड करना है, उसके बाद अपने टॉप को इस न्यू नोड पे पॉइंट करवाना है। तो चलिए इसका कोड देखते हैं। इसके लिए मैं एक पब्लिक वॉइड Push नाम का मेथड क्रिएट करूंगा जिसके पैरामीटर में मैं इन डेटा लूंगा। अब इस मेथड के अंदर हम लोग अपने नोड क्लास को कॉल करेंगे जो कि हम लोगों ने अपने फर्स्ट वीडियो में क्रिएट किया था। तो उसके लिए node new node equal new node और इसके अंदर डेटा को पास कर देंगे। तो ये हम लोग के लिए एक नोड क्रिएट कर देगा। इसके अंदर हम लोग के पास एक कंडीशन होगा कि जब हम लोग का Stack एम्प्टी होगा तब अगर हमें एक नोड को टॉप पे ऐड करना होगा तब हम लोग क्या करेंगे। तो उसके लिए हम लोग एक if condition create करेंगे जिसके अंदर कंडीशन होगा if height equal zero. Height zero का मतलब हम लोग के Stack के अंदर एक भी नोड नहीं है, तो हम लोग का जो टॉप वेरिएबल है वो नल को पॉइंट करेगा, क्योंकि हमेशा टॉप वेरिएबल हम लोग के किसी भी एक नोड को पॉइंट करता है, बट क्योंकि हम लोग के Stack के अंदर कोई नोड है ही नहीं तो ये नल को पॉइंट करेगा। तो अगर हम लोग का हाइट इक्वल जीरो होगा तब हम लोग टॉप को अपने न्यू नोड पे पॉइंट करा देंगे, क्योंकि करंट में हम लोगों ने एक न्यू नोड को ऐड कर दिया है अपने Stack के अंदर। अब क्योंकि हम लोग का Stack एम्प्टी है तो हम लोग का टॉप इसी न्यू नोड पे पॉइंट कर देगा। और इसके अंदर हम लोग के पास सेकेंड कंडीशन होगा जब हम लोग के Stack के अंदर कुछ नोड हो। अब इस केस में अगर हम लोग को एक नोड को ऐड करना है तब क्या करेंगे, तो इसके लिए हम लोग यहाँ पे एल्स क्रिएट करेंगे और अपने इस एल्स के अंदर हम लोग का जो ये न्यू नोड है इस न्यू नोड का हम लोग नेक्स्ट पॉइंट करवा देंगे अपने टॉप नोड पे। उसके लिए हम लोग new node dot next equal top लिख देंगे। और ये हम सब लोग को पता है कि जो हम लोग का टॉप वेरिएबल है वो टॉप नोड पे पॉइंट करना चाहिए, तो उसके लिए हम लोग top equals to new node लिख देंगे। और जब हम लोग अपने एल से बाहर आएंगे तो अपने हाइट को प्लस प्लस कर देंगे, क्योंकि हम लोगों ने सक्सेसफुली एक नोड को ऐड कर दिया है अपने Stack के अंदर। तो आज के लिए इतना ही, बाकी का मेथड हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करना और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.